जात्रों, सूप्रभात, विद्यार्ति मित्रों, प्लास सेवन कि तक आपने सलस्किन में दीप मलिका पाट उस्तक में चार लकारों के बारे में आपने पढ़ा था, लट लकार, लंग लकार, लोट लकार और बिद्नी लकार. बिद्नी लकार जो है वो प्रुणा लकती, बातřी पाटों को आप क्रम से पढ़ते गए हैं, दिप्रभा पाट उस्तक में जो पहला पाट है, वो है स्वास्थेव धनम, स्वास्थेव धनम कार्ण कार्ट होता स्वास्थी थन है, स्वास्थी थन है. अब सबसे पहले हम जो है विद्धिनिक लकार की बारे में थोड़े से उना जानतारी प्राफ करेंगे विद्धिनिक लकार में जो है आज्यार्था होता है अज्यार्था का आर्थ होता हैगा चाहिए के अर्थ में, प्रात्ना के अर्थ में, इच्छा के अर्थ में जो आख बोले जाते हैं या अन्मति के अर्थ में या निंगत्रों के अर्थ में जो आख बोले जाते हैं जैसे आपको दूर्ज क्रिया चाहिए, हमें निमित व्यायम करना चाहिए, तो ये जो चाहिए वाले वाक्त होते हैं, या आगार्थर वाक्त होते हैं, वो बिद्लिक लखार संस्किने प्रयोग, बिजिनिक लकायटी क्रिया को बनाने के लिए जो प्रत्ते जोड़े जाते हैं वो ए, एतां, एयू ह, एह, एतं, ए, एयम, एव और टे अगर ये प्रत्ते पढ़ धागों के साथ जोड़ें तो सक्थ बनेगा पठे, पठेतां, पठेयू हो पठेह, पठ तम, पठेतप, पठेयम, पठेव, पठेम ये पठे पठतां पठेयू, पठेह, पठतम, पठे पठेयम, पठेव, पठेम ये क्रिया, अब इसकcation को इन करता के साथ आपको जोड़ना अब प्रथाम पुरुष के करता जो है वशावते सहतावते साते ताहा तते तानी या जो संग्या सबते हैं बालका हा बालको बालका इस तरे लिग है मजिला मजिले मजिला नबुन सब लोग है पलम खले पलानी या सबनाम सब्दों सहतावते उनके साथ जोड़ते हैं जैसे अगर इसको जाब पाई के चांद रज़ता है सहब पठे तब सहब पठे उसे पढ़ना चाहिए तब पठे तां वेजो को पढ़ना चाहिए ते पठे यू वेशत को पढ़ना चाहिए अब मध्य पुरुष के करता सबी दिगों में को मन होते हैं सामान होते हैं एक जैसे होते हैं तो मध्य पुरुष के करता तवां यूवां यूयम तो यूयम ये बध्यम पुरूgnon की कलता है तो क्या जायगा द्वंपठेह यूवंपठेथं यूयम्पठेथ Ар उत्तम पुरूश का जलएगा उत्तम पुरूश का कलता जो होगा आभा पतेयम आभा पतेव वयम्पठेम तो आभा पतेयम हमें पढ़ना चाहिए, या मुझे पढ़ना चाहिए, आवां पटेवा हम दो को पढ़ना चाहिए, वयां पटेवा हम सब को पढ़ना चाहिए, तो जाती लिए विदलिंग लकार के क्रिया का रूप आपने समझा और इसके प्रियोग को आपने देखा, अब पाठ गत में पाचन करूगा और उसके हमबाद को समझाओंगा और उसमें आये हुए जो विद्री लाकार्टी क्रिया है उसका ज्यान होगा पाठ के अंतरगर सिच्छ और छात्र के नीश संभाद है जिसमें स्वास्थ से संवन्थित बात को दर्साया गया है अर्था इस पाठ का जो संदेश है जो मोरल है जो सिच्छा मिलती है जो सी के आपको मिलेगी तो जीवन में स्वास्ती ही सबसे बड़ा धन है तो स्वास नी हैं तो स्वास नी हैं इस मत को डायलोग के मात्यम से संबाद के मात्यम से ये एक क्लासरूम का चित्र है और क्लासरूम में जो है सिच्छक आते हैं और सिच्छक आने पे जो प्रक्रिया होती है जो प्रस्ट जो उत्तल और शवाल और जवाब होते हैं उसका प् पुश्टब में छास्रों के काप्षित्र उसके हिद्धा है अध्यापका अच्छाम प्रविशक करते हैं सर्वे चाट्रा उठ्थाय अध्यापकं नमंती सभी चात्र उठ्ट करके अध्यापक को नमस्कार करते हैं अध्यापका है सर्वान अध्यापका छात्रान द्रिष्टवा पुछते हैं अध्यापका किन सर्वे चात्रा उपस्थित आ है क्या सभी चात्र उपस्थित हैं एक चात्र आचार्य संजीव न आगच्छत संजीव नहीं आया है अध्यापका किमर्थम किसलिए असी तस्थिहे सर्वे उसला क्या उसके घर पर सभी ठीक है संजीव न आचार्य नहीं आचार्य सहतु वहतो रितुजवेरेंड मौस्मी दुखार वाइलन प्रिवर्ड सहतु रितुजवेरेंड पीली तस्थिह वहतो मौस्मी बुखार से पीली थैं वायरल हुआ है अतह इसलिए विद्यालयम विद्यालय न अ बच्चत नहीं आया है अध्यापकह इतत ज्याप्तवा दुखं अनुभवामी यह जानकर दुख हुआ होता है यह दुखी हुआ हूं वयं स्वास्थस्य नियमा नाम पालनम अवस्य कुरयाम अभ्या कुरयाम हम सब को स्वास्थ के नियमों का पालन अवस्य करना चाहिए हम सब को स्वास्त के नियमों का पालन अवस्य करना चाहिए दुरुवः दुरुवः बोलता है प्यकुषता है आचार यह ए आचार के ते नियमा वे नियम काउं से है वयम ग्यातुं इच्छामा हम सब जानना चाहते है या हमें जानने की इच्छा है अध्याप कहा, अध्याप कहता है, संस्कृत साहिते, संस्कृत साहिते में आयर्वे, आयर्वे, आयर्वे सास्त्रस एका ग्रंथ अस्ती, संस्कृत साहित में आयर्वे सास्त का एक ग्रंथ है, तस्मिन ग्रंथे उस ग्रंथ में स्वास्तस्य स्वास्त के विषय में विष्ट्रेल विष्टार से वर्ण तम वर्णत है उस ग्रंथ में स्वास्त के विषय में विष्टार से वर्ण किया गिरा है प्रकास है, प्रकास कुछता है, आचार्य है, ए आचार्य, ग्रंथ से किम नाम अर्ष्ति, ग्रंथ का क्या नाम है, केंचर रचना, और किसने रचना की, अयम ग्रंथा, इस ग्रंथ की, इस ग्रंथ की रचना, किसने की, अध्यापका अध्यापक बोलते हैं या बताते हैं अयम महान ग्रंथा महीर महर्ष राम चरकेण रचिता इस महान ग्रंथ की रचना महारशी चरक ने की है ग्रंथस्य नाम चरक सहिता अस्ती ग्रंथ का नाम चरक सहिता है अध्यपी चिकिस्षाह तम ग्रंथम ज्यान वर्धनाय पठनती आज भी डॉक्टर चिकिस्षक करता था डॉक्टर डॉक्टर या चिकिस्षक इस ग्रंथ को ज्यान वर्धन के लिए बार बार पढ़ते हैं या ज्यान वर्धन के लिए पढ़ते हैं स्वास्थेव स्वास्थिही धनहे स्वास्थिहीं धनहे शरीरं स्वस्थम सरीर से स्वस्थ जना लोग एव सुखं लोग ही सुखा अधगंतों सुख का अनभव पाते हैं या सुख प्राप्त कर पाते हैं पढ़ने में पढ़ने में पढ़ने के लिए किन तुम खेलने के लिए धन परज तुम धान इकठा करने के लिए या धन प्राप्त करने के लिए देश्वंचा उन्यतिम समर्था भुवन्ति देश की उन्यति में समर्थ होते हैं अर्थार जो लोग स्वस्थ होते हैं वो सुप का अनभव करते हैं कप करते हैं या प्राप्त करते हैं पढ़ने में खेलने में धार अर्वित करने में देश के उन्यति के विकास में अनाधिका स्वास्थास रक्षाय वयं किम कर्यामा स्वास्थी रक्षा के लिए हमें क्या करना चाहिए पाण के गुश्रे अंस में एक चक्र दिया गया इस चक्र में सुबा से उठना सोना जागना इसके बारे में बताया तो अध्यापक उस नित्य क्रिया को बताते हैं अध्यापक कह सर्व प्रथम जना सुर्योदात प्राग उतिष्ठ ए यूह विद्रिम लगाता उतिष्ठ ए यूह सर्व प्रथम लोगों को सुर्यादर से पहले उठना चाहिए जबी को सुयोद से पहले उठना चाहिए। स्वच जल से इसनान करके स्वच वस्त्र को पहलना चाहिए। पर यूस्तम भोजनम कदाब ना खा देय। बासी भोजन कभी भी या प्रदूसित भोजन कभी भी खाना नहीं चाहिए। इसन भोजनम स्वास्थाय हानी कारकं भवती। ऐसा भोजन स्वास्थाय के लिए हानी कारक होता है। सदेव स्वास्थ वर्दानी खाज्यानी एव खागेय। हमेसा स्वास्थ वर्दक भोजन ही या खादपदार्थी खाना चाहिए। रात्र समय एवस सयनम पुर्यो रात्र के समय ही सोना चाहिए। स्वास्थ सरीराय मनसा भुद्धी अपी आवस्थी स्वास्थ शरीर में ही सुद्ध मन्धी होना चाहिए। अता जना इस्वरम आचार्यान गुरूर बृधान चा आचेर्यूर अता लोगों को इस्वर की सिच्छ की गुरू की और बृध्नों की आदर करना चाहिए यंका सम्मान करना चाहिए मनसे सुधन मैं सत्य बूलना चाहिए प्रियंग बूलना चाहिए जियद बूलना चाहिए सज्जनानाम संगती चख्र्यूर सत संगती संजयर लोगों के साथ ही सत संगती करना चाहिए counseling की साथ कुछना नाव हिंदेव जो जीवन के नियमें उनको कभी तोड़ना नहीं चाहिए, हिंदे तोड़ना सर्व प्राणेसु बंदु भूता अस्तुर सभी प्राणु बंदु या मित्रगंड हुना चाहिए, सभी परणु मुर्तिबाव का हुना चाहिए इता सामनेयं पालं जित्वा ऐसे नियमों का पालं करके जनाह लोग सदेव हमेशा मन से सरीडेन और सरीडेन चाहिए और स्वास्थाय नागरी के देशा अपी उन्यते, स्वास्थाय नागरी की देश की उन्यती करते हैं, सर्वे चात्रा हाँ, सर्वे चात्र, अद्यवयं ज्यानम अमिन्दाम यत्स्वास्थेव धनम अस्थी आज हम सब ज्यान प्राप्त किये की, स्वास्थे नागरी करते हैं, प्रकार इस पार्ट में हमने सीखा कि सिच्छक जो है स्वस्थ मन और विचार का होना चाहिए क्योंकि स्वस्थ मन में ही स्वस्थ विचार आते हैं इसलिए स्वस्थ स्वास्त ही सबसे बड़ा धन है विचेर दे मैंने पार्ट के अन्वाद को आपको सुन्धा दिया पार्ट के अंदर जो एक्ससाइज है वो आपको एसाइमेंट के तरह यह अन्वाद फिर से लिखा गुआ आपको धेजा जाएगा